जय हिन दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ये चैनल क्रेकन फारूर में तो दोस्तों इस वीडियो में हम कबर करने वाले सोबी वर्से डबलू ये अपके बीच जो हंड्रेट का फर्स्ट मैच है उसको तो आएए देख लेते हैं क्या क्या इंपोर्टन अप्डेट्स हैं कौन-कौन से प्लेयर हमारे लिए इंपोर्टन फिक्स हो सकते हैं और वीडियो थोड़ा ध्यान से देखेगा क्योंकि जो आ आपको टामली नोटिफिकेशन बिलता रहें और जो सबसे इंपोर्टन बात है वह यह कि आपको मारा फाइनल अप्डेट जो भी फाइनल टीम होगा कुछ इंपोर्टन जील रोटेशन वह सब कुछ आपको मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्लस फाइनल जो भी इनक कि फाइनल के परियंक सबसें कंब्लेगे और चैनल को जॉन कर लीजे नहीं तो इस्क्रिन पर दिये गए इस्टरक्शन को फॉलो किजे अपको आपको करना क्या है आपको जाना है यह टेलिगराम एप यह टेलिगराम है ऊपर टॉप में राइट साइद मैं आपको सर्ज का सब्सक्राइबर के आसपास एक चैनल दिखाई देगा ये सब्सक्राइबर चेंज होते रहेंगे लेकिन आपको फाइनल क्राउंट नीचे स्क्रिन पर दिख जाएगा उस हिसाब से आप चैनल का अंदाजा लगा लिजेगा बस सेम इसी यूजर नेम वाले चैनल को जोईन कर 20 से 20 बॉले कम होती है तो मतलब जो नीचे वाले बलेवाज है उनका वैलू थोड़ा सा और कम हो जाता है ये बात ध्यान दिजेगा दूसरा जो इंपॉर्टन पॉइंट है कि यहां पे बॉलर चाहे तो मतलब 5 बॉल मतलब 5 बॉलों का होता है लेकिन चाहे तो 10 बॉले और बाकी सारा रूल लगभग सेम है तो दोस्तों बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की तो मैच होने वाला है दरोज बाउल सौथ हैंटन में और ये विकेट बलेवाजों को ज़्यादा मदद देता है पेस बरसाइज स्पिन की बात करें तो यहां पेस का स्पिनर से ज्या सकते हैं फर्स्ट इनिंग की टीम अगर बहुत ज़्यादा यहां पे स्कोर कर देती है जैसे कि यहां पे नॉर्मली 160-180 के बीच में T20 ब्लास्ट में स्कोरिंग होता था अगर उससे उपर स्कोरिंग हो जाता था तो क्या होता है सेकंड इनिंग में आ जाता है प्रेसर और सेकेंड इनिंग की स्पिनर अच्छा-खासा लोगे जाते नहीं तो यहां पे मोस्तली स्पिर्स्त टेके स्पिणर ही लेते हैं फ़र्स्ट इ係्रिंग 50 में हिवरेज इंवरेज इस्पिनर या जो बहुत ज़्यादा लाइन पे बस ग्यидबाजी करते हैं विकैट टेकिंग नहीं है उनको विकेट फर्स टिनिंग में ज्यादा नहीं मिला हुए तो यह बात ध्यान दीजेगा ओबरॉल अब चलते हैं हम head to head record पे तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो SOB की team और WEF की team के बीच दो matches हुए जिसमें SOB ने एक जीता है WEF ने एक जीता है लेकिन अगर आप मुझसे पूछेंगे कौन favorites है तो favorites है SOB की team उसका region यह है WEF की team का performance last season भी बढ़िया नहीं था और इस season भी उनके पास भरोसे मंद बल्लेबाज नहीं है और इनका balling attack form में प्लस बल्लेबाज भी अच्छे हैं तो SOB की team को मेरे हिसाब से अगर कुछ unexpected ना हो तो favorites होना चाहिए आगे बढ़ते हैं बात करते हैं SOB team के preview की तो यह current champions है सबसे पहले यह जान लीजे मतलब team का आप ही अच्छी रही होगी और अपने core को इस season भी maintain किया है तो दोस्तों बात कर लेते हैं कौन-कौन से player unavailable है इस team में तो देखें क्वेंटन डिकॉक नहीं है फिन एलन नहीं है और पॉल स्टर्लिंग यह तीन नहीं रहेंगे पॉल स्टर्लिंग व्यसे सुरुवात के matches के लिए है भी नहीं वह क्वेंटन डिकॉक का एज रिप्लेस ओपनिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूं अलंकि मारकस इस्टोइनिस भी ओपन कर सकते हैं दूसरा team डेविट को मैंने number 5 पे दिखाया है लेकिन वो कभी भी weather लेके उपर आ सकते हैं तो number 4 और number 5 में change हो सकता है betting order ये भी बात द्यान दिजेगा बाकी आपको probable 11 expected betting order में ये screen पे दिखाई दे रहा है यहां पर most of the over की बात करें तो most of the over इनके तरफ से जो करेंगे वो यहां पर most probably ये 5 इनके main baller है जरूरत पड़ी तो इस्टोइनिस 6th balling option है team David इनके पास 7th balling option है ये बात द्यान दिजेगा एक और बात जो important है इनके टीम में शुरुआत में number 5 तक कोई भी left handed वलेबाज नहीं है मतलब सामने team में जो उनके अब्रेक गिदवाज जैसे जोसुआ कॉप बालिंग करते हैं left handers के अगेंस mostly तो वो सायद आपको बालिंग करते वे जादा नहीं दिखाई देंगे ये बात द्यान दिजेगा बाकी death overs की बात करें तो death overs इनका confirm रहता ह टीमल मिल्स और दूसरा क्रिस जोर्डन ये करेंगे और यहाँ पर मैं expect कर रहा हूँ कि जोर्ज गॉर्टन नहीं खेलेंगे ओवर टन और जेंस फूलर को team preference देगी तो ये था इस team का लेखा जो का अगर बात करें इनके team composition की तो ये screen पे है अब बात कर लेते हैं player wise analysis की तो सबसे पहले जो weatherly की तो देखें ये है technical बलेबाज और consistent performer भी है लेकिन बस इनके साथ दिक्कत ही है ये बहुत impact वाला generally score नहीं करते 30-20 तक जाते कई बार विकेट फेक देते हैं दूसरा जो important point है कभी इनके उपर team David का promotion हो सकता है इसलिए small league में उसने अच्छे pick नहीं होंग और बेहतरीन फॉर्म में रहते हैं अभी इस season जो T20 blast हुए उसमें 49 का इनका average रहा था last season भी almost 30 के आसपास average है head to eight भी बेहतरीन है बहुत ही सांदार player even captaincy के भी सबसे safe options में से एक रहेंगे फिर आते है Alex Davis जो की technical बलेबाज माने जाते हैं even consistent performer भी माने जाते हैं लेकिन form इस स score नहीं है इसलिए उतने अच्छे pick नहीं होंगे हाँ GL में जरू try कर लिजेगा आप अगर वही last season का performance देखें तो almost 29 का average है venue पे record भी बेहतरीन है head to eight भी अच्छा है लेकिन दिक्कत यह form अच्छा नहीं चला है इसलिए GL में इनको try कर लिजेगा क्योंकि अगर top order mention हुए तो mention होते हैं तो यह captaincy के एक safe choice हो जाएंगे क्योंकि फिर कुछ overs balling का backup भी आपको मिल जाएगा अपने cutters के लिए जाने जाते हैं और generally एक आख विकेट भी लेके चले जाते हैं और batting तो बहुती दमदार रहता है यह बात ध्यान दिजेगा आगे बढ़ते हैं फिर आते हैं team David बहुती तगड़े hitter और बहुती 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 फार्म में थे सुरुवात में हालंकि last के कुछ मैचों में उस form को बरकरार नहीं रख पाए लेकिन बहुती तगड़े hitter हैं और अगर यह number 4 तक batting order में mention होते हैं तो एक अच्छे पिक रहेंगे अगर number 5 पर होते हैं तो फिर last के कुछ बॉले ही सायद खेलने को मिले तो उस case में थोड़ा से average पिक रहेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा balling की आप उमीर इसमें नहीं कर सकते क्योंकि इनके पास पहले से ही अच्छे ballers हैं और stonies को लिले तो total 6 अच्छे ballers हैं तो सायद balling उतना ज्यादा ना मिले तो ये बात ध्यान दीजेगा overall ठीक ठाक पिक रहेंगे लेकिन बैटिंग order थोड़ा से ज्यादा नीचे होगा खास कर अगर number 5 पर तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे क्योंकि फिर बहुत ज्यादा बैटिंग इन कम बॉलें भी करते हैं तो विकेट लेके जाते हैं प्लस एक्स्ट्रा पेस थोड़ा सा जनरेट करते हैं और जो दूसरा important point है hard hitting करते हैं लास्ट में आके चौके छक्के भी लगाते हैं अभी इनका T20 blast form देखे 2022 में 32-22 का average है 1500 का strike rate है और 16 inning में 23 विकेट लेके गया हुए ह तो ये आपके लिए trump card pick रहेंगे इनको आप try कर सकते हैं बस देख लिजेगा number of ballers कितने अगर ये उन 5 main ballers में हैं तो ये आपके लिए अच्छे pick रहेंगे क्योंकि wicket taking baller है प्लस थोड़ा बहुत run भी बना के जा सकते हैं आगे बढ़ते हैं फिर आते हैं Chris Jordan जो की बहुत बहुती बेहतरीन form में चल ले हैं hardland पे गेदवाजी करते हैं प्लस deathovers में यorkers का बेहतरीन प्रयोग करते हैं और अभी इंग्लेंड से भी form अच्छा चलना था है लेकिन इस level पे most of the time wicket taking baller होते हैं इवेन last के 10 baller भी लगवाग confirm रहता है यही करते हैं तो ये आपके जो की थोड़ा सा hit the deck बॉलिंग के लिए जाने जाते है और सुरुवाद में जब आये थे तो ये विकेट भी अच्छा खासा लेके जा रहे थे इनके सॉटपीज बॉलों को जल्दी लोग नहीं खेल पा रहे थे लेकिन उसके बाद इनकी बॉलों को खेलना सब लोग को समझ में आ गया और उसके बाद जम के पिटाई होता है इवेन आप T20 ब्लास में इनका परफॉर्मस देखें साथ मुकाबलों में केवल एक विकेट बिग बैस में कहाए वहां भी पिटाई हुआ, IPL में भी पिटाई हुआ तो अगर खेलते भी हैं तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे हाँ, GL में ट्राई कर लिजेगा कभी कबार बंडल में विकेट ले जाते हैं अभी T20 ब्लास में साथ मुकाबलों में केवल एक विकेट है हार्ड हेटिंग जरूर कर लेते हैं फिर आते हैं क्रेग ओबर्टन अपने लाइन लेंध के लिए और मुम्मेंट के लिए जाने जाते हैं अबरॉल अच्छे गिदबाज है, खार्श कर इस लेवल पे कभी भी विकेट लेके जा सकते हैं लेकिन इन से जादा विकेट टेकिंग नेचर के गिदबाज इनके टीम में है तो मैं आपको ये बोलूगा उनको कभर कीजिए पहले लेकिन ऐसे गिदबाज हैं जिन पर आप रिस्क ले सकते हैं एक आक विकेट तो आराम से ये लेके जाते हैं अगर आप देखें तो वहाँ पे इनका परफॉमस बहुत ही बढ़िया था छे मुकाबलों में दस विकेट और उसके अलावा लास सीजन तीन मुकाबलों में तीन विकेट लिया था वेन्यू पे रिकॉर्ड काफी अच्छा है ओबर आल एक डिसेंट पिक रहेंगे ना ज़्यादा अच्छे ना ज़्यादा खराब आगे बढ़ते हैं फिर आते हैं जेक लिंटॉट चाइना में गेट बाज और करेंटली डोमेश्टिक क्रिकेट में इनके सबसे बेस्ट गेट बाज है इस पीनर में इवन आदिल रासिस से भी अच्छा परफॉर्म करते हैं और जल्दी ये सायद इंगलाइन टीम में भी आते हुए आपको दिखाई देंगे बहुत ही बहतरिन गेट बाज है चाहे जब बालिंग आए ये विकेट लेके जाते हैं मतलब आपके टीम में अच्छे पिक रहेंगे लास्ट सीजन भी नौ मुकाबलों में 11 विकेट लिया था वेन्यू पर भी परफॉमेस बहुत ही बहतरिन है इस सीजन का टीटवनटी बलाज देखे 15 मुकाबलों में 22 विकेट ले चुके हैं फिर आते हैं टीमल मिल्स बहुत ही सांधार गेद बाज विकेट टेकिंग बाल चाखा सब विकेट लेके गए थे फिर आते हैं नीचे कुंटन डिकॉप जो कि नहीं खेलेंगे तो दोस्तों ये था इस टीम का पूरा प्लेयर वाइज एनाल से आगे एक दो प्लेयर और देख लें जो खेलने वाले हैं साइद ये लोग नहीं खेलेंगे तो आगे वाले टीम पे चलते हैं तो दोस्तों बात कर लेते हैं डबलू एयर टीम के प्रिव्यू की तो लास सीजन बहुत ही खराब रहा था पीछे से सेकेंड रैंक पे थे और इस सीजन भी मुझे नहीं लगता बहुत अच्छा जाने वाला है अंटी अलेस के इनके वाले बहुत ही अच कर जाएं तीसरा इनके टीम में थोड़ा सा जो कंसिस्टेंट परफॉर्मर हैं उनकी कमी है आगे बढ़ते हैं टीम के प्लेइंग 11 की बात कर लेते हैं प्रॉबेबल 11 की एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में तो यह आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है यह इनका बहुत ज़्यादा अटेकिंग ऑप्सन चाहिए तो यह पोप के साथ भी जा सकते हैं तो यहां एक चेंज हो सकता है प्लस हो सकता है कि इन ही के जगह यह चाहें तो जोसुआ को भी खिला सकते हैं हालंकि कोप के साथ माइनस पॉइंट यह है कि वो थोड़ा सा उप ब्रेक किदवाजी करते हैं और टीम उनको तभी जल्दी मौका देती है जब सामने लेफ्ट हैंडर्स हूं तो सामने वाले टीम में ज्यादा लेफ्ट हैंडर्स नहीं है तो मुझे चांस है उनके कम दिखाई दे रहें लेकिन वह भी खेल सकते हैं यहां पर यह बात ध्यान दिज साथ से पाइने डीपेन और जेक बॉल इन दोनों को करना चाहिए जरूरत पड़ी तो नसीम साभी कई बार डेथ में कर लेते हैं खासकर सीपील से और इबेन इस बार जो पीएस सेल हुआ था उसमें भी डेथ में कर रहे थे तो यह भी कर सकते हैं लेकिन अभी थोड़ा सा कनफर्म नहीं है यह खेलेंगे की नहीं और सुनने में आ रहा है सायद अब लेबल नहीं है सेलेक्शन के लिए तो यह भी बात ध्यान दिजेगा अब हम चलेंगे प्लेयर वाइज एनालिसिस पर जो कि सबसे इंपोर्टेंट है तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आते हैं केटेगरी में डेविस का फॉर्म अच्छा नहीं है और यह इंपक्ट वाले ज्यादा बलेबाज है तो यही आपके लिए ज्यादा अच्छे पिक रहेंगे फिर आते हैं जो क्लार्क एक और थोड़ा सा हिट और मेश टाइप वाले बलेबाज लेकिन इंपक्ट वाले प्ल भी कबार यह अच्छा का सा स्कोरिंग करतेते हैं लास्ट सीजन बहुत ही खराब परफॉमेंस था चौदा काई एवरेज था टीट वाले प्लेयर हैं और एक मैच चलते हैं फिर फ्लॉप होंगे फिर एक चलते हैं तो ओबराल थोड़ा सा मतलब नजादा अच्छे ट्राइ कीजिए फिर आते हैं सैम हैं बहुत ही सांदार प्लेयर और मुझे डाउट होता है इनके जैसे कलिवर वाला प्लेयर अभी तक इंग्लेंड क्रिकेट से क्यों नहीं खेला हमेशा टॉप रन स्कोरर में रहते हैं बीच में इनका होता था कि स्ट्राइक रेट अच् सबसे बड़ी बात और अच्छे फॉर्म में रहते हैं इनको हलंकी बड़े लेवल पर ज्यादा मौका टीमें देती नहीं है थोड़ा साइन का पहले स्ट्राइक रेट गरबर था लेकिन अब स्ट्राइक रेट भी बढ़ियां हो गया तो यह आपके लिए एक ट्रॉम कार् सब्सक्राइब कर लेते हैं इसलिए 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 इच्छे नहीं होंगे जील में एक ट्राइब कर सकते हैं लास सीजन भी 24 पांच के वरेस से स्कोरिंग किया था तग्रे हीटर है लेकिन थोड़ा सा बैटिंग और नीचे है फिर आते हैं मैट क्रिच ले यह आपके लिए ठीक ठाक पिक होंगे एक तो अच्छे हीटर है प्लस बैटिंग से फॉर्म बढ़ियां चल ला है और गिदबाजी भी से स्कोरिंग किया दस मुकाबलों पंदर विकेट भी लिया और लास्स सीजन हंड्रेड में 16 दसलों पांच के वरेस था और पांच मुकाबलों में च्यार विकेट लिया था तो यह आपके लिए एक ट्रम कार्ट पिक हो सकते हैं फिर आते हैं रियान हिगिंस बहुत ही तग यहां पिक रहेंगे विकेट टेकिंग बॉलर हैं आगे बढ़ते हैं फिर आते हैं जेक बॉल अगेन एक विकेट टेकिंग बॉलर कटर्स पे ज्यादा कंट्रोल रहता है पिटाई होता है लेकिन विकेट लेके जाते हैं तो यह आपके लिए अगर फर्स्ट इनिंग में ब दोई विकेट मिला था लेकिन इस सीजन टी 20 ब्लाश में 8 मुकाबलों में 18 विकेट लिया उसके अलावा भी इनका पर्फॉम्मेंच जनरली ठीक ठाकर रहता है पिटाई होती है लेकिन विकेट लेते हैं पिर आते हैं डी पेन बहुत ही तगड़े गदबा सुर्वाती ओवर लास सीजन 7 मुकाबलों में 6 विकेट मिला था टी 20 ब्लाश में 9 मुकाबलों में 18 विकेट लिया और विकेट टेकिंग बॉलर हैं ये बात ध्यान दिजेगा फिर आते हैं नसीम साह ये उतने विकेट टेकिंग नहीं माने जाते हैं अपने एक्ट्रा पेस और सॉटपी डिल अगर खेलते हैं तो इनको आप जियल में जरू ट्राई कर लीजेगा मैं अभी स्योर नहीं हूँ यहाँ पर टीम इनको डेथ में बॉलिंग देगी की नहीं क्योंकि इनके पास डी पेन और उसके अलावा जेक बॉल पहले से ही हैं लेकिन अगर डेथ में बॉलिंग कर गया नीचे फिर आते हैं G Scream Saw जो की काफी सांदार form में दिखाई दिये थे इस T20 Blast में लेकिन मैं आपको यह सजेस्ट करूँगा लाइनलेंद इनकी बहुत ही अच्छी रहती है मैं आपको यह सजेस्ट करूँगा अभी थोड़ो सा बड़ी लेवल पर परफॉमेंस देख लि हैं ज्यादा तो मुझे नहीं लगता बॉलिंग करने वाले हैं और बैटिंग में जब यह एजे बैटर खेलते हैं तो इनका थोड़ा सा हंड्रेश में बैटिंग और भी नीचे रहता है लासी जन या तो पांचवे नंबर पे आ रहे थे या तो चौत ज़्यादा साइद बिना है तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे क्योंकि बॉलिंग करने के ज़्यादा चांसे नहीं है यह बात ध्यान दीजेगा जील में एक टीम में ट्राइग कर सकते हैं तो दोस्तों यह था पूरा प्लेयर वाइस जिसके इसाफ से खुद की टीम बनाएंगे तो ज्य ज़्यादा फेवरेट्स रहेंगे तो उसी साथ से टीम बनाने कोसिस कीजिएगा इस्टार्ट करते हैं वेकट कीपर में बेंटन सबसे बेस्ट ऑप्सन है डिकॉग बेस्ट हो अब लेबल है नहीं एक बार आप रिस्क ले सकते हैं क्योंकि वहां बैटिंग होने के चांसे हैं नहीं रहते हैं लेकिन इंपक्ट वाले प्लेयर हैं तो इनके साथ मैं जा रहा हूं नीचे सैम हैं अगर खेलते हैं और खासका टॉप चार तक मेंसंड होते हैं तो एक बढ़ियां पिक रहेंगे कंसिस्टेंट परफॉर्मर माने जाते हैं और काफी टेकनिकल मतलब बढ़ियां पिक अच्छे कैप्टेंसी और में प्लस बालिंग करने के चांसे कम हैं इसलिए अच्छे पिक नहीं रहेंगे जैंस फुलर बेहतरीन फॉर्म में चल लहा है इसलिए मैं इनको कबर कर रहा हूं विकट टेकिंग बॉलर है मैं इनके टीम का बैटिंग थो विकट टेकिंग बॉलर है क्रिस जोडन यह भी अच्छे गिदवाज है यह भी बढ़ियां पिक रहेंगे जैक लेंट टॉट विकट टेकिंग बॉलर है इनको भी आपको कवर करना चाहिए नीचे डीपें विकट टेकिंग बॉलर है अब ट्राइए कर सकते हैं मैं जनरली फर्स्ट बॉलिंग आएगा तो इनको कवर करूंगा नहीं तो फिर मैं इनको नहीं लूँगा लेकिन गिदवाज अच्छे हैं आप ट्राइए कर सकते हैं जैक बॉल फर्स्ट बॉलिंग के केस में मस्ट पिक सेकंड बॉलिंग में थोड़ो सेवरेज पिक टीमल मेल्स वि इनको आप स्मॉल लिग में कैफटन बना सकते हैं तो जोड़न मिल्स पर यह अपक्टन कर लीजिगा फर्स्ट बॉलिंग के केस में जैक बॉल और डीपन उनको काप्टन कम करेंगे लेकिन वो कभी भी बंडल्स में विकेट लेकर जा सकते हैं तो दोस्तों इसी के साथ वि की चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ऐसे लिए सारे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का इकॉन जरूर प्रेस कर देजिएगा धन्यवाद